मेर नम है Priyanka, आप देख रहे हैं It Simple, ये वीडियो English Class 10th के लिए है One Minute Summary for Two Stories About Flying तो इस First Flight से शुरू करते हैं एक young seagal alone थी अपने लेज़ पे उसके दो भाई और उसकी बहन अल्रड़ी ऊड़ चुके थे उसके मन में भी इच्छा थी उन्ने की पर वो उन्ने ही पा रहा था वो उन्ने से ही डरता था, इसलिए वो courage नहीं जोटा पा रहा था उन्ने के लिए वो बहुत जाद धुखी हो गया था, उसके मही पापा उसके पास आये They called him to fly, they rebuked him उन्होंने उससे डराया कि अगर वो उड़ा नी तो वो वहीं पे भूखा मर जाएगा, पर वो हिल भी नहीं पा रहा था ये सब 24 गंटे पहले था, तब से अब तक उसके पास अभी तक कोई नहीं आया था वो देख रहा था कि किस तरीके जो उसके पेरेंट उसके भाई और भेहन को चिका रहे थे कि डाइट कैसे करना है फिस के लिए, पर वो अभी भी उन नहीं पा रहा था Sun was rising, उसे heat बहुत जादा मैसूस हो रही थी, उसने पिछली डाप को भी कुछ नहीं खाया था सीगल ने अपनी आखे बंद कर दियो और वो एक पेर पे खड़ा हो गया, दूसरा पेर उसके विंके पीचे चुपा हुआ था उसने ऐसा दिखाने की कोशिश की कि वो सो रहा है पर उसके पेरेंट्स ने उसकी ज़र्फ देखा तक नहीं हाईवर उसकी माउस को देख रही थी, उसने अपनी मा को देखा कि वो एक मचली का टुकड़ा अपने पैड के नीचे रखे फाड रही थी उसने उस मचली के टुकड़े को लेने के लिए मा को आवास लगाई, मा ने आवास का उतर दिया और उसकी तरफ देखा उसकी माउसे खाना देने की बहुत कोशिश कर रही थी पर वो उस खाने को प्राप्त नहीं कर पाया उसने सोचा कि उसकी माउस क्यों और पास क्यों नहीं आई उसे खाना देने के लिए उसे इती ज़्यादा भूख लग रही थी that he dived at the fish चिलाट में वो आगे खाली स्थान पर गिरा उसकी माँ ने उपर की तरफ से जप्टा मारा जैसे ही वे नीचे से गुजरा उसने उसकी परो की आवाज सुनी वो इतना जादा डर गया था his heart stood still और वो कुछ भी सुन नहीं पारा था उसके पेरेंट्स और भाई भहन आगे ग्रीन सर्फिस पे लैंड हो गए थे और वो उसे बुला रहे थे कि वहां के वो भी लैंड हो जाए उसने अपने पेर नीचे ड्रॉप किये तु स्टन आथ ग्रीन सी पर उसके पेर नीचे पानी में डूपता ही जा रहे थे और वो डर से गिर गया था उसने दुबारा उटने की कोशिश की अपने विंग्स को फ्लाप किया पर वो बहुत जादा थक चुका था और वो भूखा भी था वो उट नहीं पा रहा था इस फीट सांग इंडू दू ग्रीन सी, इस बली तच्ट इड़नी सांग नो फॉर्दर उसकी फैमिली भी उसे प्रेस कर रही थी और वो उसे ओफर कर रही थी स्क्राप्स और इसी तरीके से उसकी फॉर्स फ्लाइट सक्सेस्फुल हो गई समरी यहीं पर खतम होती है बोनस में इंग इंपॉर्ट फॉषिंट हाव दिड़ यंग सीगल्स फैमिली सेलिबरेटेट इस फॉर्स फ्लाइट वाई सारी चीज़े आजेंगे कि ऐसे वो ग्रीन सी पे फ्लोट नहीं कर पा रहा था और उसकी फैमिली ने उसे प्रेज किया जब वो फ्लोट कर पाया और उसे ओफर किया लास्ट में स्क्रैप ओफ डॉग फिश तो यह सारी चीज़े तुम लिख सकते हो okay so that's it for this video